Hello friends, welcome to Himachal study. जो हमने HPSSB की ओल्ड एग्ज़ाम की जो सीरीज़ शुरू करी है, उसके अंतर्गत आज हम एक नई, एक और नई सीरीज़ शुरू करने वाले हैं। तो आज हम इस वीडियो में जो डिस्कस करेंगे वो हिंदी सेक्शन शुरू करेंगे, जो कि clerk के एग्ज़ाम चार सौ चौरासी में हिंदी के क्वेश्चन पूछे गए थे। क्योंकि आपको पता ही है कि हिंदी अपने आप में इन HPSSB के पेपर में अपने आप में एक अहम रोल रखती है, ठीक है। तो इसमें जो क्वेश्चनों की संख्या होती है, कई बार दस होती है, कई बार पंद्रह होती है। और जो मैंने पेपर जो एनालिसिस किया तो उसमें एक मैंने स्टेनोटाइपिस्ट के पेपर में मैंने हिंदी के क्वेश्चनों की संख्या ट्वेंटी सिक्स देखी थी। तो हम हिंदी को इग्नोर नहीं कर सकते हैं और हिंदी इतनी टफ भी नहीं आती इन एग्ज़ाम में, तो हमें हिंदी जो भी मतलब हिंदी भी अपनी पढ़ के जानी है, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं कि व्याख्या का संधि विच्छेद। अच्छा सॉरी, इससे ऊपर भी एक क्वेश्चन है, ठीक है। शुद्ध शब्द है, तो जो शुद्ध शब्द है वो आप देखोगे कि ए में इन्होंने ऊपर दिया है अनुस्वार, बाकी कंठ में भी इन्होंने आधा न दिया है, इसमें सी में आधा न और इसमें डी में कंठ। तो इसका जो सही आंसर है वो ए है, ठीक है। सिंपल है ये, हमने जो इन्होंने मतलब उलझाने के लिए ही दिए होते हैं सारे, जो आपको पता है जो चॉइस दी होती है, लेकिन इसका जो है सिंपल ही है। और one ninety nine, one ninety one का ए है, ठीक है। और वन नाइन्टी टू व्याख्या का संधि विच्छेद है, तो जो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, ठीक है। और ये जो संधि विच्छेद है जो, और इसमें जो इस जो ऑप्शन इसका सी है, और ये संधि हमारी स्वर संधि है, और स्वर संधि में भी अगर हम बात करें तो यण संधि, ठीक है। तो इसका ऑप्शन सी सही है। बाकी अगर संधि विच्छेद में बहुत बच्चों को बहुत कन्फ्यूजन रहती है, अगर कन्फ्यूजन रहती है तो उस पर हम एक वीडियो बनाऊंगा मैं कि जो ट्रिक टाइप होता है और वो ट्रिक नाइन्टी परसेंट काम करती है, ठीक है। तो जिनको भी मतलब परेशानी है संधि याद करने में नहीं होती है तो उसके लिए, उनके लिए एक ट्रिक बना देंगे, ठीक है। और अगला क्वेश्चन है वन नाइन्टी थ्री, भाई का तत्सम शब्द है। और तत्सम तद्भव तो आपको पता है कि एग्ज़ाम में आते ही है, हर एग्ज़ाम में आते हैं। तो जो तत्सम का मतलब होता है कि तत्सम, तो आप इससे सम से ही आप मतलब एक ट्रिक, एक ट्रिक की तरह याद रख सकते हो कि जो हमने संस्कृत से ज्यों के त्यों शब्द मतलब हिंदी में हम यूज़ कर रहे हैं उन्हें बोलते हैं तत्सम। और तद्भव उन, और तद्भव उन शब्दों को बोलते हैं कि जो हमने संस्कृत से थोड़ा बदलाव करके हिंदी में लिए हैं, ठीक है, उन शब्दों को तद्भव बोलते हैं। तो जो इसका वन नाइन्टी थ्री का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, ठीक है, भरित। तो इस कंफ्यूज नहीं होना है भ्राता या अग्रज, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो याद रखना कि भरित, ठीक है। और वन नाइन्टी फोर का है धनवती का पुल्लिंग क्या है। स्त्रीलिंग पुल्लिंग शब्द तो आपको पता ही है, शुरू से ही करते हैं प्राइमरी से। तो इसका जो राइट आंसर है, बाकी इन्होंने इतना आसान को इसलिए दिया है क्योंकि इन्होंने ए और बी, ए और सी दे दिया है, ठीक है, एक जैसे हैं। लेकिन इसमें जो हमने याद रखना है वो है इसका जो राइट आंसर है ए। इन्होंने नीचे हलन दे दिया है। हलन का मतलब आपको पता है कि हम उसे कि जो भी शब्द होता है उसे उसका मतलब आधा होता है, ठीक है। तो हमने जो भी इसका जो राइट आंसर है वो हलंत वाला है, ठीक है, ये नहीं है सी, तो याद रखना है इनके लिए, इसीलिए इन्होंने ये क्वेश्चन दिया था। और अगला जो शब्द है कि प्रेम का बहुवचन है, तो जो प्रेम का बहुवचन है वो ऑप्शन डी प्रेम ही है, ठीक है। क्योंकि अब अब आप देख लो कि जैसे आप बोलोगे कि मैं अपने माता पिता को प्रेम करता हूँ और मैं अपने माता पिता या मैं अपने पूरे परिवार को प्रेम प्रेम करता हूँ, तो प्रेम में तो कोई बदलाव नहीं आ रहा कि प्रेम है या प्रेम प्रेम ऐसा तो नहीं हो रहा ना कुछ, तो प्रेम का बहुवचन भी प्रेम ही रहता है, ठीक है। और अब वन नाइन्टी सिक्स, ठीक है, वन नाइन्टी सिक्स है कि भाई बहन में कौन सा समास है। और आपको पता है कि समास तो आता ही आता है क्वेश्चन है हर एग्ज़ाम में, तो इसे चाहे ट्रिक से करो कैसे भी करो, तो मतलब तैयार करके जाओ संधि समास और ये शुद्ध अशुद्ध शब्द जो भी है। तो हिंदी में ज़्यादा टॉपिक नहीं होता है, दस बारह टॉपिक अगर आपने कर लिए वो भी मतलब चार पाँच दिन में हिंदी कवर हो जाती है। और इससे आपकी HPSSB के पेपर में जाकर अगर हिंदी में से सोलह क्वेश्चन भी आ रहे हो तो आप बारह तेरह तो आराम से स्कोर कर सकते हो चार पाँच दिन में भी पढ़ के, ठीक है, अगर आपने पहले कभी पढ़ी है हिंदी तो। बाकी वन नाइन्टी सिक्स सिक्स का जो आंसर है, क्योंकि इसमें जो योजक चिन्ह लगा है तो द्वंद्व, ठीक है, भाई बहन, ठीक है, भाई बहन इसका मतलब द्वंद्व समझता है भाई और बहन, ठीक है। कई बार ऐसे आ जाता है माता फिर योजक चिन्ह पिता, तो इसमें भी द्वंद्व ही समास होता है माता और पिता, ठीक है। ऐसे बहुत सारे शब्द हैं। बाकी इसका जो राइट आंसर वो ए ही था। तो सेवक शब्द की भाववाचक संज्ञा क्या है? तो आपको पता है कि संज्ञा तो हम शुरू से ही पढ़ते आ रहे हैं, संज्ञा के भेद भी आपको मालूम ही होगा, ठीक है। तो मैं आप तो जो जो तो जो संज्ञा है तो भाववाचक संज्ञा आपको पता ही है कि भाववाचक संज्ञा किसे बोलते हैं कि जैसे मतलब किसी चीज़ का किसी मतलब भाव गुण को ऐसे मतलब ऐसे दर्श प्रदर्शित करते हैं, दिखाते हैं जो शब्द उन्हीं को हम भाववाचक संज्ञा बोलते हैं कि जैसे क्रोध हो गया, मिठास होगी, यौवन, ये सारे शब्द भाववाचक संज्ञा होते हैं। तो इसमें इन्होंने पूछा कि सेवक शब्द की भाववाचक संज्ञा क्या है, तो जो सेवक शब्द की भाववाचक संज्ञा वो है सेवा, ठीक है। सेवाएँ या सेविका नहीं होगा, जो राइट आंसर होगा वो सेवा होगा, ठीक है। अब आया वन, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है वन नाइन्टी एट। तो अभिव्यक्ति की पर्यायवाची शब्द है, तो अभिव्यक्ति का पर्यायवाची आपको बताया कि पर्यायवाची और विलोम विलोम शब्द तो हर एग्जाम की जो खास खास बात है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है प्रकटन, कि हमें कम से कम 200 इंपॉर्टेंट तो मतलब पर्यायवाची आने चाहिए हिंदी के लिए, कि जो हमारे मतलब टिप्स पे हो, और इतने ही विलोम आने चाहिए, शुद्ध अशुद्ध भी की हमें अच्छी प्रैक्टिस होनी चाहिए। बाकी समास और संधि तो आते ही हैं, बाकी तत्सम तद्भव इनके लिए भी हर चीज़ के लिए एक एक ट्रिक है, वैसे मैं शेयर करूँगा। बाकी फ़िलहाल के लिए आप देख लो कि किस तरह के एग्ज़ाम में क्वेश्चन आते हैं।
और अगला क्वेश्चन है जो वो है अवकाश का विलोम। तो अवकाश का तो आपको पता है, सिंपल ही दे रखा है यहाँ पे, अनवकाश है, ठीक है। और वह के बीच में याद रखना है कि ना लगाना है बस, अनवकाश, ठीक है। तो और बाकी क्वेश्चन नंबर दूसरे कि जिस वस्तु को पाने की इच्छा की जाए के लिए एक शब्द है। तो जिस वस्तु को पाने की इच्छा की जाए इसके लिए एक शब्द जो है वो है अभिष्ट, ठीक है। और ये क्वेश्चन भी हिंदी की खास बात ही है, ठीक है। बाकी आज के वीडियो में इतना ही, बाकी और भी बहुत एग्ज़ाम है जो धीरे धीरे डिस्कस करेंगे सीरीज़ वाइज। बाकी थैंक यू।